यूपी में अभी तक आपने बाबा का बुल्डोजर चलते देखा हैं लेकिन आज हम आपको लखिमपुर खीवी के दबंगों के दबंगई का ट्रैक्टर चलाना दिखाएंगे सोशल मीडिया पर वाइरलिस्ट खौफनाक वीडियो में आप देख सकते हैं कि कई दबंग कैसे ट्रैक्टर लिए एक वैक्टी के मकान को तोड़ रही हैं वीडियो में पीडित परिवार के लोग चीकते चिलाते नजर आ रही हैं लेकिन दबंगों का ट्रैक्टर रुका नहीं पीडित परिक्ती के मकान को तोड़ने के लिए एक नहीं बलकि दो-दो ट्रैक्टर लगाए गए जिसे मकान को पूरी तरह से धरशाई कर दिया गया साथी वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक बुजोर्ग महिला दबंगों का विरोत करती नजर आ रही है महिला के हाथ में डंडा भी है लेकिन एक दबंग ने उसका डंडा पकड़ रखा है दबंगों ने बुजुर्ग महिला को पकड़ कर किनारे कर दिया और ट्रैक्टर ने पहले घर का एक हिस्सा तोड़ा फिर दूसरे हिस्से को तोड़ना शुरू कर दिया बहराल वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई है और तीनों लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है लेकिन सबाल अब ये उठता है कि आखिर प्रदेश की योगी सरकार अप्रशासन की लाख कोशिशों के बाद की दबंग आखिर अपने हरकतों से बाज क्यों नहीं आ रही है ब्यूरो रिपोर्ट टीनपी न्यूज